आकिर भुपेज बगेल की सरकार ने सिर्फ इन ख़दानों को देने के लिए लेमुरू प्रोजेक्ट और तमोर पिंगला का जो एडिया है उसको कम किया क्योंकि उसको कम करने से ही ये खदाने दी जा सकती थी और ये पेर काटे जा सकते थे अगर भुपेज बगेल सरकार चाहती तो इसको रोख सकती थी पर्यावर्ण की स्विक्रिती रोख सकती थी जब इनके बड़े भाई राजस्थान के मुख्य मंत्री ने सोनिया जी को पत्र लिखा और इनकी अम्मा सोनिया जी ने भुपेज जी को पत्र लिखा उसके बाद उसके बाद 36 गड़ के हितों को तुरोहित करने के लिए तैयार हो गये जो काम तीन सालों से रुका हुआ था पिछले तीन मेहनों में उसका पर्मिसन क्यों दे दिया गया वो साल और सरई के सेंटरल इंडिया के सबसे बड़े जंगल है मुख्य मंत्री जी बात करते हैं कि जाड लगाये जाएंगे तीन मुने वो जाड पचास साल और सौ साल और दो सो साल के जाड है और सरई और साल के जंगल प्राकृतिक होते हैं उनको लगाया नहीं जा सकता क्या वैसा जंगल पुनर निर्मित हो सकता है क्या चतिस गड़ सरकार ने इस बात का सर्वे किया कि अब फरेस्ट्रेशन के बात में जो जंगल लगाया जाना है जो जाड लगाया जाने है अभी तक जितनी खुदाई हुई है क्या उतने जाड लग गए हैं अगर वो नहीं लगे हैं तो फिर सरकार ने क्या कारवाई की है आज 36 गड़ के हितों को तिरोहित करने का काम 36 गड़ के हितों को बली चढ़ाने का काम अगर कोई कर रहा है तो भुपेश बगेल जी की सरकार कर रही है भुपेश बगेल जी कर रहा है और इसने भुपेश बगेल जी अपनी जिम्मेदारियों से भाग रहे क्या 36 गड़ सरकार की बिना अनुमती के पेर काटे जा सकते हैं क्या खुदाई हो सकती है 36 गड़ के हितों की रक्षा करने की जिम्मेदारी किसकी है भुपेश मगेल जी की जिम्मेदारी है 36 गड़ सरकार की जिम्मेदारी है आज वो 36 गड़ की जनता को गुमरह करना बंद करें आज मैं समाचार पक्ट्रों में पढ़ रहा था कि इनके स्वास्त मंत्री बोलते हैं कि अगर गोली चलेगी तो पहली गोली मैं खाऊंगा और तो भीया मंत्री जी गोली खाने की जरुवत नहीं है अगर आप में इतना ही दम है तो आप मंत्री पर से इस्तिफा देकर मैदान में आके लड़ो उन वनवासियों का अधिवासियों का नित्रिक्ट करो भारती जन्ता पार्टी का प्रतिनिदी मंडल वहाँ पर चला गया और उनको अपनी जमीन सक्ती हुई लगी तब वो वहाँ पर गये हैं और हम तो ये भारती जन्ता पार्टी की वहाँ पर पेड़ों की कटाई बंद की जाए वहाँ पर अगर आपको żyक्तिफगर में ऐसे बहुत से छेत्र है यहां पर जंगलों की कम कटाई से कम रहवासि छेत्र से और यहाँ पर हाथियों का हाथि और मानौ दौन्दों को कम से कम किया जा सकता है ऐसे छेत्रों में हम यह नहीं कहते कि कोईले के आउ सकता नहीं है बिजली के आउ सकता नहीं है यह दोनों आउ सकता है पर 55,000 मेट्रिक टन कोईले में से 5,000 मेट्रिक टन कोईले के लिए सिर्फ ये 3-4 ख़दाने दी गई है तो क्या इनका छेत्र परिवर्थित करके और ये काम को नहीं किया जा सकता आखिर क्यों इतने घने जंगलों के बीच के जानों को काटने की अनुमति दी जा रही है ये हम कुछना चाहते हैं